This is the Cult of Wrestling guys, so welcome to the Cult of Wrestling. आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ Monday Night Raw the Aftermath के बारे में। देखिए, आज मंडे नाइट रॉ का एपिसोड खत्म हो चुका है और सारी अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें the return of Drew McIntyre is officially happening. जी हाँ, ड्रू मैकेंटायर का मैसिव रिटर्न हो चुका है, अनएक्सपेक्टेड रिटर्न था। बैड ब्लड के बाद ड्रू मैकेंटायर को अब देखा गया है। दो पीएलई उसने मिस करे हैं, Crown Jewel and Survivor Series. लग रहा था कि ड्रू मैकेंटायर के लिए डब्ल्यू कंपनी के पास फिलहाल कोई प्लान नहीं है, बट ड्रू मैकेंटायर का रिटर्न हो चुका है और अगेंस्ट सैमी जेन पे अटैक हुआ है और I think जे उसो पर भी जो है ड्रू मैकेंटायर ने अटैक किया था। तो अब Drew McIntyre versus Sami Zayn I think हो सकता है ये मैच हो सकता है आपको सैटरडे नाइट मेन इवेंट में देखने को मिले। पहली कंफर्म करना चाहता हूँ, Saturday night main event is not the PLE. ये पीएलई नहीं है, ये पेपर व्यू नहीं है, ये एक लाइव इवेंट है जो एनबीसी के चैनल्स पर दिखाई देगा यूएसए के अंदर। इंडिया में आएगा या नहीं ये बात कंफर्मेशन नहीं है। मेरे अकॉर्डिंग इंडिया में ये आना चाहिए, लाइव ना आए रिकॉर्डेड आए, बट I think अभी के हिसाब से इंडिया में लाइव नहीं आएगा because confirmation नहीं मिली है सोनी के तमाम चैनल्स से कि ये इंडिया में आएगा या नहीं। Because मेरे अकॉर्डिंग यार अगर आप इसको ना भी देखें तभी आपको कोई कोई ऐसा बड़ा पीएलई आपने मिस नहीं कर दिया, because ये एक छोटा सा पीएलई है, लेकिन मैचेस अच्छे हैं इसके अंदर, जैसे कि Cody Rhodes versus Kevin Owens का मैच होने वाला है। ये मैच अच्छा हो सकता है, बट यहाँ पर जो है आ, हमें देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा मैच है Drew McIntyre versus Sami Zayn, ये भी मैच I think ये ऑफिशियली हो जाएगा एक दो हफ्ते तक, नेक्स्ट वीक तक। एक है गुंथर वर्सेस फिन बैलर जो कि I think आज ऑफिशियल हो चुका है मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में। ये आपको सैटरडे नाइट मेन इवेंट में वर्ल्ड हैवीवेट टाइटल के देखने को मिलेगा। ये भी मैच से कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है। I think Damien Priest आएगा इस मैच में और फिर I think triple threat इनके लिए स्टिपुलेशन चलने वाली है। तो देखा जाए तो भाई सैटरडे नाइट मेन इवेंट कोई मेजर मेजर इवेंट नहीं है, बट हाँ ड्यू टू इस स्पॉइलर दो या तीन मैचेस होने वाले हैं, दो घंटे का शो होने वाला है ये। सो कोई देखे ना देखे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अगर मैं इसको स्किप भी कर दूं, अगर आप इसको स्किप भी कर दें तो भाई आपने कोई ऐसा बहुत बड़ा मेजर शो मिस नहीं करा, तो आपको ऐसा लगेगा। सो don't forget, सारी अपडेट्स आपको मिलने वाली है। अब दोस्तों बात करें तो नेक्स्ट अपडेट्स करने भी रोमन रेंस नेक्स्ट प्लान। अब देखिए Roman Reigns Saturday night main event के पोस्टर पे थे, ये बात आप सबको पता है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग वो सिर्फ टिकट सेलिंग के लिए था। इस इवेंट के लिए सोलह सत्रह हज़ार कैपेसिटी अरीना की और I think सारे सोल्ड आउट हैं ऑफिशियली तौर पर। डब्ल्यू कंपनी ने सीट्स भी अवेलेबिलिटी करी है, तो सही तरह से मैसिव ये इवेंट सोल्ड आउट है। तो रोमन रेंस होना या ना होना, अभी फिलहाल होना कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मेरे अकॉर्डिंग इसमें इस, इस शो के अंदर रोमन रेंस का कोई मैच नहीं होने वाला और होना भी नहीं चाहिए because कोई मेजर इवेंट नहीं है और I think हमको लाइव भी देखने को नहीं मिलेगा, तो रोमन का होना कोई फ़ायदा नहीं देने वाला, हम देख ही नहीं पाएंगे भाई लाइव। तो मेरे ख्याल से Roman Reigns versus Solo Sikoa जो मैच टीज होएगा अब नेक्स्ट पीएलई के लिए, वो डायरेक्ट आपको या तो आपको देखने को मिलेगा नेटफ्लिक्स पर, जब मंडे नाइट रो का छः जनवरी को शो होगा, वहाँ पे आपको Roman Reigns versus Solo Sikoa का सिंगल मैच देखने को मिलेगा। बिकॉज़ वो एक मंडे नाइट रो का शो किसी पीएलई से कम नहीं होने वाला बिकॉज़ आपको पता है, एक सैटरडे नाइट मेन इवेंट को हटा दो तो डब्ल्यू कंपनी अभी फ़िलहाल दो महीने तक कोई पीएलई नहीं है, पूरा दिसंबर कोई पीएलई नहीं है, पूरा जनवरी कोई पीएलई नहीं है, एक फरवरी को रॉयल रंबल होगा, दो जनवरी को आपको, दो फरवरी को सॉरी इंडिया में देखने को मिलेगा। सो दो महीने तक कोई मेजर पीएलई नहीं है आफ्टर सर्वाइवर सीरीज़ तो डब्ल्यू कंपनी के पास सिर्फ़ एक ही शो बचता है, वो है डे वन यानी कि मंडे नाइट रो का जो शो होने वाला है नेटफ्लिक्स पर, वो एक पीएलई होने वाला है। एक आई थिंक वो एक बड़ी अरीना के अंदर है, जो कि लॉस एंजलिस के अंदर है अमेजिंग शो होगा। वहाँ से आपको मंडे नाइट रो के अंदर रोमन रेंस बनाम सोलो सिकोआ के बीच में एक सिंगल मैच देखने को मिलने वाला फॉर the tribal chief का जो उला फला माला आई थिंक वहाँ पर। और आई थिंक वहाँ पर रोक भी होने वाला है तो वहाँ पर आई थिंक आपको ये मैच देने को मिल सकता है। नहीं तो डायरेक्ट आपको रॉयल रंबल में भी, मेरे अकॉर्डिंग रॉयल रंबल में नहीं होने वाला, ये बहुत बड़ा मैच नहीं है Roman versus Solo because already देख देख चुके हैं दो तीन बार टैग टीम में। सो ये वहाँ पर हो सकता है बिकॉज़ रोमन रेंस शो पर होगा नेटफ्लिक्स वाले रो पर, और रोक भी होने वाला, पंक भी होने वाला, मैसिव नंबर ड्रॉ होंगे वहाँ पर। जॉन सीना भी आई थिंक हो सकता है। तो अकॉर्डिंग टू मी ये मैच आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। और रॉयल रंबल में रोमन रेंस एक तरह से न्यूज़ बताऊँ तो रोमन रेंस इस बार रॉयल रंबल में मेंस रॉयल रंबल मैच के अंदर कम्पीट करने वाला है, जहाँ पर भाई मज़ा आने वाला, वहाँ पर सीना भी होगा, रोमन भी होगा, पंक भी होगा, आई थिंक रोलिंस भी होगा, तो सारे होने वाले हैं भाई एक तरह से, बिकॉज़ कोडी रोड्स और गुंथर मेरे ख्याल से रॉयल रंबल में भी रिटेन कर सकते हैं अपने टाइटल को। सो मेरे अकॉर्डिंग सारे वहाँ पर को कम्पीट कर देने को मिलने वाला, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है। That is the biggest thing. And the next update की बात करें, ये है दोस्तों द मैसिव थिंग, ये है वायट सिक्स के बारे में। देखिए वायट सिक्स का फिलहाल अभी तक कोई प्लानिंग सामने नहीं आ रही है। द फाइनल टेस्टामेंट के साथ वायट सिक्स भिड़ रही थी। बो डैलस का एक प्रोमो देखने को मिला था जो कि ब्रे वायट की सेम कॉपी था, लेकिन वो बहुत अच्छा था। अब दोस्तों finally next week of Monday Night Raw के लिए इनका मैच सेट हो चुका है, Wyatt Sicks faction versus Final Testament and the Miz. अब यार मेरे को एक बात समझ नहीं आ रही, आपने वायट सिक्स का एक तरह से डेब्यू कराया है, लेकिन आप उसको ना प्रॉपर मतलब इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे हो यार। आप कह तो रहे हो कि ब्रे वायट की लेगेसी है, लेगेसी है, लेगेसी है, लेकिन आप उस लेगेसी को फॉलो नहीं कर रहे हो यार। अगर आपने इस गिमिक को उतारा है तो भाई आप उसको प्रॉपर टाइम तो दो। एक देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता क्या है इनके लिए भी है, मैं इनको भी ब्लेम नहीं करना चाहूँगा, ट्रिपल एच को ब्लेम नहीं करना चाहूँगा, बिकॉज यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि भाई वायट सिक्स के अंदर पांच बंदे हैं। अब पांच बंदों को कैसे उतारेंगे? आप सिंगल किसी को चला नहीं सकते। अब ऐसा तो है नहीं कि बो डैलस को आप सिंगल चला लोगे, जैसे कि ब्रे वायट था वो फील्ड बन जाता था कभी सिंगल करेक्टर, तो Bray Wyatt is single character, उसके बाद कोई फैक्शन नहीं थी। हाँ वायट फैमिली अलग थी, लेकिन फील्ड वाला करेक्टर वो एक सिंगल था। लेकिन यहाँ पर दोस्तों पांच बंदे हैं, उन पांचों को एक साथ ही चलाना पड़ेगा। अगर किसी एक को पकड़ के चला लिया तो चार खराब हो जाएंगे, वो चीज़ है। इसलिए डब्ल्यू कंपनी प्लान नहीं बना पाती है। पहले इनकी फ्यूड चलाई गई ओटिस वालों के साथ, आई थिंक क्या नाम था उनका, चैड गेबल वाली टीम के साथ, एंड राइट नाउ आप फाइनल टेस्टामेंट के साथ चलने वाली है। सो देखिए मंडे नाइट रो तक ठीक है, लेकिन अगर आप उसको इनको पीएलई में डालना है, पीएलई में अभी तक भी कम्पीट नहीं करा इन्फेक्शन ने, तो वो मतलब सही चीज़ नहीं है यार, पीएलई में डालना चाहिए इनको। That is the biggest thing. And next update की बात करें यहाँ the best in the world CM Punk. अब देखिए आज अगर आपने मंडे नाइट रो का एपिसोड देखा है, शुरुआती में first thirty minute commercial free था, मैंने लाइव नहीं देखा सॉरी, बट यहाँ पर जो हाईलाइट सब देखने को मिली है मेरे को भाई सेथ रॉलिंस सीएम पंक भाई कमाल की इंटरफेरेंस होती है, कमाल की सेगमेंट होती है। सीएम पंक आते हैं वही चीज़ अपनी आ, कि भाई देखो क्लियर सी बात है। अब फ्यूचर क्या है, तो सीएम पंक अनाउंस करते हैं कि वो रॉयल रंबल जीतना चाहते हैं और रेसलमेनिया के साइन को उंगली करना चाहते हैं, हेडलाइन करना चाहते हैं, जो उनकी लास्ट ईयर भी आई थिंक इसी साल मतलब आपको पता है ऐसा होने वाला था, बट ड्यू टू इंजरी ये चीज़ें नहीं हो पाई। लेकिन दोस्तों फाइनली सीएम पंक अपने आप को अनाउंस करते हैं कि वो रॉयल रंबल के लिए कम्पीट करेंगे फॉर द चैंपियनशिप, जिसको भी वो चूज़ करेंगे और रेसलमेनिया को मेन इवेंट करेंगे। इसी बीच सेथ रॉलिंस की एंट्री होती है और आपको पता है भाई ये बात तो कुछ नहीं होने वाली, CM Punk versus Seth Rollins के बीच में आपको WrestleMania 41 में मैच देने को मिलेगा, ये बात कंफर्म है, ये बात आप कंफर्म मान लीजिए। और आज आपको देख के मिल ही गया होगा कि भाई दोनों का मैच आपको कंफर्मेशन मिल चुकी है। सर्वाइवर सीरीज में भाई रेसलमेनिया के प्लान गाड़ दिए जाते हैं तो ये दोनों गाड़ दिए गए यार, रोल भी उन दोनों के बीच में ज़्यादा हाथापाई नहीं हो पाई बिकॉज रोक लिया गया था सैमी ज़ेन और जे उसो के थ्रू। लेकिन भाई आपको रेसलमेनिया का एक मैसिव मैसिव मैच दिखाई दे रहा है और आई थिंक यार इस मैच में स्टिपुलेशन ऐड हो जाए, जैसे कि ये Drew McIntyre versus CM Punk की थी, आप हेल इन अ सेल मैच ही करा दो भाई, मस्त हो जाएगा रेसलमेनिया में। सो ये मैच आपको कंफर्म होता नजर आने वाला है WrestleMania 41 में, that is a biggest thing. I think इन दोनों के बीच में अभी फिलहाल स्टोरी लाइन शुरू हो शुरुआत हो चुकी है। रॉयल रंबल में दोनों कम्पीट करेंगे, सिंगल मैच नहीं बल्कि रॉयल रंबल मैच में। वहाँ पर हो सकता है कि सीएम पंक रोलिंस को एलिमिनेट कर दें और रोलिंस सीएम पंक को एलिमिनेट कर दें। फिर चेंबर आएगा, चेंबर में आपको पता है एक और अपॉर्चुनिटी मिलती है वर्ल्ड टाइटल जीतने की, वहाँ पर भी दोनों हो सकते हैं चेंबर के अंदर, लेकिन आपको पता है वहाँ पर भी प्रॉब्लम आ जाएगी। तो फिर डायरेक्ट WrestleMania 41 बचती है जो उनकी एक सिंगल मैच के लिए डायरेक्ट रोड होने वाली है और ऐसा आपको देखने को मिलने वाला बहुत ही जल्दी। That is a big thing because feud की शुरुआत हो चुकी है। अब दोस्तों बात करें the last update and this is one is very huge because Rock, जी हाँ, the final boss the Rock versus Cody Rhodes. अब ये मैच होगा या नहीं, बिकॉज रॉक के बारे में आपको एक लेटेस्ट चीज़ बताता हूँ और ये चीज़ कंफर्मेशन है बिकॉज ये चीज़ें रूमर फैला रही है कि रॉक आपको WrestleMania 41 में कम्पीट करते नज़र नहीं आने वाले। अब इसके पीछे कितनी सच्चाई है या झूठ है, रूमर है, क्या है, फेक न्यूज़ है, क्लियर करने वाला हूँ। देखिए सबसे पहले बात करें रॉक की। रॉक इस समय किसी फिल्म की शूटिंग कर रहा था, वहाँ पर उसको इंजरी हो गई जिससे वो रिकवर भी कर चुका है और फोटो सामने आ रखी है। लेकिन फिलहाल रॉक सर्वाइवर सीरीज में फ्री था, फ्री था तो रॉक की वहाँ पे एंट्री नहीं हुई सर्वाइवर सीरीज में। एक्सपेक्ट कर रहा था मैं कि रॉक हमको दिखाई देने वाला है, बट रॉक वहाँ पर दिखाई नहीं दिया। इससे बात क्लियर हो जाती है कि रॉक फिलहाल फ्री है नहीं है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सारी चीज़ें काम करेंगी स्टोरी लाइन पर। अगर रॉक की स्टोरी होएगी तो रॉक दिखेगा, वरना नहीं।
अब मान लीजिए कि रॉक नेटफ्लिक्स के शो पर आता है रो पर, तो भाई कंफर्म है कि रॉक आपको WrestleMania 41 में देखने को मिलने वाला है। और आई थिंक उसका मैच वहां पर किसके अगेंस्ट होगा, सबसे ज़्यादा प्लान तो भाई यही है कि रॉक वर्सेस रोमन रेंस ही होगा, ये बात कंफर्म है। हो सकता है कि रॉक और कोडी रोड्स का मैच आपको एलिमिनेशन चेंबर में देखने को मिले। जी हाँ दोस्तों, ये बात भी मान लीजिएगा, बिकॉज देखिए Rock versus Cody Rhodes WrestleMania 41 में होता तो भाई ये मैसिव मैच नहीं होने वाला, बिकॉज सबको पता रॉक हारेगा, सबको पता रॉक हारेगा। और अगर रॉक जीत भी गया तो भाई वो ट्रिपल एच की जो एक लेगेसी है कि वो नए टैलेंट को मौका देता है वो ख़राब हो जाएगी भाई। फिर तो आप लेसनर को भी बुला के चैंपियन बना दो, समझ सकते हो, एक तरह से विंस वाला काम हो जाएगा। तो मेरे अकॉर्डिंग ट्रिपल एच कभी भी इतना वाहियात डिसीजन नहीं लेगा कि वो रेसलमेनिया में रॉक को जितवा देगा, कोडी रोड्स को हरवा देगा, ऐसा नहीं होने वाला। तो रेसलमेनिया में तो भाई मेरे को बिल्कुल नहीं लगता कि रॉक वर्सेस कोडी रोड्स होगा। आपको रॉक वर्सेस कोडी रोड्स का मैच कंफर्म बता रहा हूँ, स्पॉइलर फ्री है, लेकिन आज स्पॉइलर है, ये आपको एलिमिनेशन चेंबर के अंदर देखने को मिलने वाला टोरंटो से, जो एक बड़ा स्टेडियम मैच होगा। स्टेडियम में क्यों करवाया आपको पता है कि बिकॉज मेन इवेंट वही होगा रॉक वर्सेस कोडी रोड्स। और ये बात कंफर्म मान लीजिए कि ये मैच आपको एलिमिनेशन चेंबर में देखने को मिलेगा। लेकिन इस मैच में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होगी, इस मैच की एंडिंग में रोमन रेंस आकर रॉक को हरा देगा। अब डायरेक्ट प्लान चेंज है, रॉक वर्सेस रोमन रेंस होगा WrestleMania 41 में, ये बात कंफर्म है। और Cody Rhodes versus the Viper Randy Orton आपको देखने को मिलने वाला है WrestleMania 41 में। जी हाँ, ये मैच कंफर्म है। बहुत से लोग कह रहे थे कि भाई कोडी रोड्स वर्सेस ओटन कब होगा, कब होगा, कब होगा। बैकलैश, इस साल बैकलैश से ये मैच होना था, लेकिन डीले होता गया, डीले होता गया, समर स्लैम में नहीं हुआ, अब जाके भी नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों अब कंफर्म है कि ओटन का आपको रिटर्न देने को मिलने वाला है सैटरडे नाइट मेन इवेंट में, और वहां से आपको धीरे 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 करते ओटन का एक हील टर्न देने को मिलेगा और Randy Orton versus Cody Rhodes आपको WrestleMania 41 में होता नजर आने वाला है। That is the biggest thing. तो दोस्तों ये थी तमाम अपडेट्स आज की, बिकॉज अब सर्वाइवर सीरीज खत्म हो चुका है, मेजर पीएलई अब आपको डायरेक्ट आपको 6 जनवरी को Monday Night Raw Netflix edition पर देखने को मिलने वाला, वहीं पर चीज़ें क्लियर होंगी। सैटरडे नाइट मेन इवेंट को स्कीप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ये स्कीपेबल है, स्कीपेबल है, स्कीपेबल है, सो डोंट फॉरगेट। बट एक चीज़ है जो स्कीप नहीं हो सकती, वो है हमारे चैनल का सब्सक्राइबेशन। तो please subscribe it our channel the Cult of Wrestling for the latest news about WWE। मैं आपसे मिलूंगा कल, सी यू नेक्स्ट।